हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके मेरे चैनल cooking with soni में। तो चलिए आज बनाते हैं आलू की एक नई recipe जो बहुत ही सिंपल, टेस्टी और spicy है। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए हमने आधा किलो के आसपास आलू लिया है, उसको छील कर इस तरह चिप्स के टाइप में थोड़ा सा मोटा मोटा काट लिया है। काट के इसको पानी में डाल लिया है। चलिए इसके लिए मसाला देखते हैं। इसके लिए हमने आठ से दस बारह Hari mirch लिए हैं, इसको भी छोटे छोटे काट लिए हैं। छः से सात लहसुन की कली है, उसको क्रश करके ले लिया है। चार बड़े टमाटर है, इसको काट के ले लिया है। चलिए अब हम लोग का कुकर गर्म हो चुका है, इसमें तीन बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे हम वन टेबल स्पून जीरा। जीरा जब चटक जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे अपनी कतली आलू की। इसको डाल के दो मिनट के लिए स्टर करेंगे, ज़्यादा हमको नहीं भूनना है, दो मिनट के लिए ही इसको फ्राई करेंगे चलाते हुए। तो चलिए इसको फ्राई कर लेते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल इतना ही हम लोग को भुनना है आलू को। और अब जो हमने Hari mirch, लहसुन और टमाटर काट के रखा था उसको भी ऐड कर लेंगे इसमें। इसको सभी मसालों को ऐड करके दो मिनट के लिए इसको भी हम लोग भुनेंगे, जब तक कि थोड़ा सा टमाटर हम लोग का कुक हो जाएगा, गल जाएगा, तब तक ही हम लोग इसको भुनेंगे। हल्के हाथों से चलाइएगा दोस्तों, हम लोग को आलू को तोड़ना नहीं है। तो चलिए भून लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हम लोग के टमाटर जो है गलने लगे हैं बिल्कुल ये स्टेज पे देख सकते हैं आप, टमाटर हम लोग का गल रहा है। आलू भी धीरे धीरे कुक हो रहा है, देख सकते हैं आप। टमाटर जो है पानी छोड़ रहा है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे one four table spoon haldi powder, one four table spoon jeera powder और वन फोर टेबल स्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। इनको भी मिला लेंगे एक मिनट के लिए, इनको भी अच्छी तरह से मिला के फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा नहीं, बस एक से दो मिनट के लिए ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है इसको। दोस्तों ये सब्ज़ी 10 से 15 मिनट के अंदर बन के तैयार हो जाएगी और बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनती है। इसे आप रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, बहुत अच्छी लगती है। ये देखिए दोस्तों, दो मिनट हो चुका है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद के अनुसार। नमक पहले नहीं ऐड किए थे, इससे क्या होगा कि आलू जो हमारा हम लोग का है जल्दी कुक हो जाएगा और जब वो सीटी लगाएंगे तो गल जाएगा। तो हम लोग को आलू को गलाना नहीं है।
चलिए तो अब नमक को भी मिला लिए अच्छी तरीके से। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे पानी। आपको जितना पतला चाहिए आप रख सकते हैं। मैंने इसमें लगभग डेढ़ गिलास के आसपास पानी रखा है, क्योंकि इसमें टमाटो है जो ठंडा होने के बाद जो ग्रेवी को थिक कर देता है, इसलिए मैंने डेढ़ गिलास के आसपास पानी डाला है। पानी डाल के अब हम लोग कुकर के ढक्कन को लगा देंगे। इसमें दो सीटी आने देंगे। दो सीटी आने तक हम इसको पका लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हम लोग की पहली सीटी आने वाली है। ये रही पहली सीटी, ये दूसरी सीटी। हम लोग के दो विसल हो चुके हैं। बस अब गैस को बंद करेंगे, सीटी को ठंडा होने देंगे। चलिए दोस्तों चेक करते हैं, हम लोग का सीटी एकदम ठंडा हो चुका है। चलिए अब कुकर को खोलते हैं और देखते हैं कि हम लोग की सब्ज़ी कैसी बनी है। ये देखिए दोस्तों, कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है ये, देख सकते हैं आप। चलिए मैं आपको चेक करके बताती हूँ ये पका है कि नहीं पका है। ये देखिए दोस्तों, मैं इसे हाथों से तोड़ रही हूँ और ये बिल्कुल अच्छी तरह से कुक हो चुका है। और हम लोग के आलू भी है वो भी टूटा हुआ नहीं है, एकदम खड़ा खड़ा है। चलिए आपको कटोरी में सर्व करके दिखाती हूँ। ये देख सकते हैं दोस्तों कितनी अच्छी बनी है दोस्तों, ये बहुत ही spicy टेस्टी बनती है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट जरूर कीजिएगा कैसा लगा आपको।